आम्तोर पर ये माना जाता है कि VVPAT यानी वोटर वेरिफाइड पेपर ओर्डर ट्रेल की परचियां EVM का लिटमस टेस्ट है इनके सहारे EVM की विश्वसनियता साबित होती है ऐसा इसलिए कि VVPAT सिस्टम से पता किया जा सकता है कि हमने EVM पर जिसे वोट दिया है उसे ही वोट गया की नहीं मगर पूर्फ आयस अधिकारी कनन गोपिनाथन को ऐसा नहीं लगता उनका कहना है कि VVPAT ने EVM को कमजोर किया है कनन ने हाल ही में स्वतंद्रता और फंडमेंटल राइट्स जैसी वजहों को लेकर स्तीफा दे दिया था कनन गोपिनाथन ने VVPAT को लेकर EVM की सुरक्षा पर सवाल उठाए है 24 सितंबर को उन्होंने कई ट्वीट्स किये गोपिनाथन का कहना है कि VVPAT ने EVM की सुरक्षा को कम किया है इसके डिफेंस सिस्टम में एक लूप होल है और VVPAT की वजहां से हैकिंग का जोखिम पैदा हो गया है कनन ने अपने ट्वीट में लिखा कि आपको EVM के लिए मेरा डिफेंस शायद याद होगा मैं अभी भी इसके साथ खड़ा हूँ मगर VVPAT के साथ मेरे पहले चुनावी अनुभव ने मेरा भरोसा चीन लिया है VVPAT ने EVM की सुरक्षा में सेंध मारी की है इसकी वजहां से EVM से जुडी प्रक्रिया को हैक किये जाने का जोखिम है इस ट्वीट में उन्होंने पूर्फ चीफ इलेक्शन कमिशनर शाबुद्दीन याकूब कुरेशी मौजूदा कमिशनर अशोक लवासा और इलेक्शन कमिशन के उफिशिल ट्विटर पेज को टाग भी किया है अभी तक इन्हें से किसी ने भी कननन के ट्वीट पर कोई भी रिप्लाइ नहीं किया है कननन ने अपने एक और ट्वीट में कहा कि पद पर रहते हुए उन्होंने दो बार इस पर सवाल उठाया था ये दो मौके थे IIIDM में रिटर्निंग अधिकारियों के साथ ECI ट्रेनिंग के दोरान और फिर ECIL के साथ कमिशनिंग के दोरान ऐसे में अब वो बिना किसी दुर्भावना के अपनी चिंता बया कर रहे है उनका कहना है कि VVPAT की विवस्था ने EVM की फूल प्रूफ प्रक्या को कमजोर बना दिया है और इस पर ततकाल ध्यान दिये जाने की जरूरत है कनन ने 21 अगस्त को अपने स्तीफे का एलान किया था इसके पीछे उन्होंने कश्मीर खाटी में सरकार द्वारा लगाए गए प्रतिबंदों को कारण बताया था डेजिंगनेशन देते हुए उन्होंने कहा था कि दुन्या के सबसे बड़े लोकतंफर ने एक राजे यानि जमू और कश्मीर को बंद कर दिया और लोगों के मौलिक अधिकारों का हनन तक किया आगे चल कर अगर कोई पूशे कि ऐसे वक्त में मैं क्या कर रहा था तब मेरे पास देने के लिए कम से कम एक ये जवाब तो होगा कि मैंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया नमस्कार अदाब मेरा नाम है सर्वत और आप देख रहे हैं दीललन टॉप अगर ये विडियो आप फेस्बुक पे देख रहे हैं तो प्लीज हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करिए अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल दीललन टॉप को सब्सक्राइब करिए साथ ही बेल आइकिन पे भी क्लिक कर दीजे ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचें हम अब इंस्टेग्राम पे भी हैं तो ऐसे ही और वीडियो उसके लिए हमें वहाँ जरूर फॉलो करिए तैंक यू